सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। investmentclasses में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में बात करें कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में जिनमें आज के दिन काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आ चुका है। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो ये वीडियो को ज़रूर देखना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो सबसे पहले हम बात करेंगे टाटा मोटर्स लिमिटेड के बारे में। सो टाटा मोटर्स में आज के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो हमें एक फ्लैट परफॉर्मेंस देखने को मिला, लेकिन अगर हम कल के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें सो कल के दिन आपने देखा होगा इन स्टॉक में टाटा मोटर्स जैसे स्टॉक में हमें लगभग 8-8% का हमें एक दमदार तेजी देखने को मिला था। और इस तेजी के पीछे का रीज़न था कंपनी के जो दोस्तों JLR segment है, उन सेगमेंट में हमें एक बहुत जो होलसेल है उनमें हमें बहुत शानदार हमें जंप देखने को मिला। जितना बाजार के जो भी मतलब जितना बाजार ने एक्सपेक्ट किया था, आप देख पाएंगे बेटर देन एक्सपेक्ट, मतलब जितना एक्सपेक्ट किया था बाजार ने। फिर बाजार में आपको बहुत सारे एनालिटिक्स देखने को मिल जाएगा, बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस देखने को मिल जाएगा जो कि हर स्टॉक को वो प्रेडिक्ट करते रहते हैं। तो उन्होंने जितना प्रेडिक्ट किया था, जितना एक्सपेक्ट किया था, उससे भी ज़्यादा हमें कंपनी शानदार परफॉर्मेंस दिखाते देखने को मिला Q4 में, जो कि आप यहाँ पे मेंशन भी आप देख पा रहे हैं। पिछले साल कंपनी लगभग 80,000 के यूनिट हमें ये होलसेल का डेटा हमें देखने को मिला था, लेकिन इस बार की बात करें Q4 में 2023 में ये डेटा दोस्तों हो चुका है 1,07,000 के भी ऊपर। मतलब आप बोल सकते हो बहुत ही शानदार हमें इंक्रीमेंट देखने को मिला। और नो डाउट इनके चलते ऐसे डेटा को ऑब्वियसली सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है किसी भी कंपनी के नंबर को या फिर किसी भी कोई ऐसे पॉइंट को अगर बाजार जितना उम्मीद लगाता है, बाजार जितना एक्सपेक्ट करता है, या फिर बाजार के अंदर जितने भी ब्रोकरेज हाउस है वो अगर किसी पॉइंट को एक्सपेक्ट करता है और उसके हिसाब से अगर बेटर नंबर दिखाते हैं, बेटर अच्छे परफॉर्मेंस दिखाते हैं, तो नो डाउट उन स्टॉक में आपको एक रैली ज़रूर देखने को मिल जाएगा। सेम पैटर्न आपको टाटा मोटर्स में देखने को मिलेगा, जो कि आपने देखा होगा कल के दिन स्टॉक में। वैसा अगर देखा जाए टाटा मोटर्स जैसे स्टॉक में आपको बहुत ही रेयर 1%, 2%, 3% तक आपको तेजी देखने को मिल जाता है, लेकिन कल के दिन हमें 8-8% के दमदार तेजी देखने को मिला। और इसके पीछे का रीज़न ये है कि जितना बाजार ने सोचा था, जितना बाजार ने एक्सपेक्ट किया था, उससे बेटर परफॉर्मेंस दिखाया कंपनी ने, उनके चलते स्टॉक में हमें शानदार तेजी देखने को मिला। साथ ही साथ इन्हीं चीज़ों को देख के जो गोल्डमैन सच है तो उन्होंने स्टॉक को इस लेवल पे बाइंग के रिकमेंड किया और आने वाले टाइम में आपको ये 550 तक भी जाते देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ आपने हाल ही में सुना होगा कंपनी की जो सबसे बड़े अगर नेगेटिव पॉइंट की इस टाइम की बात करें तो वो है दोस्तों कंपनी के balance sheet. So balance sheet में कंपनी के दोस्तों डेप्ट की बात करें, यानी कि लॉन्ग टाइम डेप्ट, अगर आप कंपनी की रिजर्व को देखोगे तो 25,000 के आसपास देखने को मिलेगा, यानी कि 25,000 को अगर आप 6 से भी मल्टीप्लाई करोगे तब भी उससे भी ज़्यादा आपको, सॉरी 5 से भी मल्टीप्लाई करोगे तो उससे भी ज़्यादा लगभग 1.5 लाख करोड़ के आसपास कंपनी आपको लॉन्ग टाइम डेप्ट देखने को मिल जाएगा। तो रिपोर्ट के जरिए कुछ ब्रोकरेज हरी हाउस के जरिए कुछ ये हमें न्यूज़ आते हुए देखने को मिले कि आने वाले कुछ ही दिनों में ये जो आपको 1.5 लाख करोड़ के आसपास जो आपको टाटा मोटर्स के लॉन्ग टाइम डेप्ट देखने को मिले, शायद से उनमें आपको 60% ये पूरी तरह से आपको रिपेमेंट करते हुए देखने को शायद से मिल सकता है। तो ये बहुत ही अगर ऐसा होता है तो नो डाउट टाटा मोटर्स के लिए आने वाले टाइम में टाटा मोटर को बिजनेस को बूस्ट देने के लिए, टाटा मोटर के बिजनेस को ग्रोथ दिखाने के लिए तो ऑब्वियसली ये बहुत ही ज़्यादा आपको फायदेमंद दिखाते देखने को ज़रूर मिल जाएगा। और इसके चलते कंपनी के हर क्वार्टरली बेसिस नंबर अच्छे आएंगे और नंबर अच्छे आएंगे तो ऑब्वियसली जो कंपनी के स्टॉक प्राइस है उसमें भी आपको एक अच्छे खासे मोमेंटम देखने को ज़रूर मिल जाएगा। सो नो डाउट ये जो न्यूज़ है टाटा मोटर्स के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ है और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आपने देखा भी होगा कल के दिन हमें बहुत ही शानदार रैली देखने को मिला। अगर एक साल की बात करें तो हमें एक फ्लैट ही परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा और अगर मैक्सिमम की बात करें तो आपको पता है बीच में जो 2018 के बाद जो पूरे ऑटो सेक्टर में जो हमें इतने गिरावट देखने को मिला, पूरे एक्सटर्नल इशू था, उसके बाद टाटा मोटर्स में जो कमबैक देखने को मिला और सिर्फ कमबैक ही नहीं किया, उस लेवल पर वो सस्टेन भी कर रहे हैं 400 से 500 के बीच में। तो उसके पीछे का रीज़न है कि कंपनी के न्यू बिजनेस यानी कि new segment electric vehicle. So electric vehicle में कंपनी में बहुत शानदार मार्केट शेयर देखने को मिल जाता है। अभी के हिसाब से अगर बात करें तो 83% के आसपास कंपनी के मार्केट शेयर हमें देखने को मिल जाते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल में। तो नो डाउट जैसे जैसे ये चीज़ें इंक्रीज होता जाएगा और भी बहुत सारे कंपनी इन सेक्टर में इलेक्ट्रिक व्हीकल पे अच्छे खासा अपना योगदान दिखाते देखने को मिल जाएगा और ये मार्केट शेयर आपको ऑब्वियसली इतना तो नहीं रहेगा, कम ही होते देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको टाटा मोटर्स में किसी को इन्वेस्टमेंट करने हैं तो उनके लिए मैं इतना ही कहना चाहूँगा। सो टाटा मोटर्स दोस्तों बहुत ही लॉन्ग टाइम का स्टॉक है। अगर आप शॉर्ट टाइम के लिए बाइंग करने के बारे में सोचोगे कि अभी हम बाय कर लेते हैं और गोल्डमैन सच ने 550 के टारगेट दिए तो जाके बाय कर लो, ये दोस्तों जो टारगेट होता है वो पूरे एक साल के टारगेट होता है। अगर वो कोई ब्रोकरेज हाउस किसी भी स्टॉक के टारगेट देता है, अगर वो साल मेंशन नहीं करते तो मान के चलना कि वो एक साल के टारगेट होता है। और मैं इतना ही कहना चाहूँगा, शॉर्ट टाइम के लिए अगर आप जाओगे तो ज़्यादा आपको रिटर्न बनते हुए देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करने के लिए रेडी हो यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल को चलते तो डेफिनेटली आप जा सकते हो, लेकिन आपका विजन लॉन्ग टाइम का होना चाहिए। ये 400, 500, 550 तक आपको जाते हुए देखने को मिल जाएगा, लेकिन स्टॉक में आपको गजब की रैली तभी देखने को मिलेगा जब ये कंपनी जो अपने पुराने लेवल है, 5 साल 6 साल पुराने लेवल जो कि 600 के 600 के जो पुराने लेवल है, इस लेवल को जब वो ब्रेक करेगा, उस पर सस्टेन दिखाएगा, तभी जाके होगा एक ऑल टाइम लेवल की ब्रेकआउट, तब जाके स्टॉक में आपको एक गजब की रैली जो कि 800, 1000, 1200 तक आपको टारगेट दिखाते देखने को मिल सकता है। और उसके लिए कंपनी को कंसिस्टेंसी अच्छे नंबर दिखाने पड़ेंगे। पिछली बार तो कंपनी ने प्रॉफिट दिखाया, क्या वो प्रॉफिट को इस बार मेंटेन रख पाएगा, ये भी देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाला है। हाँ, किसी को एंट्री लेनी है तो जाके ब्लाइंडली मत लेना कि 550 के टारगेट मिल रहा है जाके बाय कर लो, नहीं। Q4 के नंबर स्टार्ट हो चुका है, नंबर देखना, भले उसके बाद स्टॉक आपको ये 450 की जगह स्टॉक को 500 पे बाय करना पड़े, आपके पास एक प्रॉपर लॉजिक और रीज़न होगा। किसी भी स्टॉक में दोस्तों लॉजिक और रीज़न के साथ जाओगे तो बिलीव में दोस्तों आपको कभी नुकसान तो बिल्कुल भी नहीं होगा। The next stock है हमारा route mobile. So route mobile की अगर हम बात करें इन स्टॉक में आज के दिन भी हमें एक अच्छे खासे गिरावट देखने को मिले, लगभग 3-3.25% के आसपास। पिछले 5 दिन की बात करें तो 5 दिन में 11-11.25% की गिरावट। और इंपॉर्टेंट नोट करके रखना दोस्तों, कंसिस्टेंसी गिरावट, मतलब पिछले कुछ दिनों से, पिछले 5 दिन से इन स्टॉक में बाजार में थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी है। अगर आप निफ्टी को भी चार्ट पैटर्न देखोगे तो निफ्टी में भी आपको 3% पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिलेगा। और route mobile जैसे स्टॉक में, इन स्टॉक में पिछले 5 दिन से एक अच्छे खासे गिरावट लगभग 11-11.25% के आसपास। सो इस गिरावट के पीछे का रीज़न क्या है? सो इस गिरावट के पीछे का दोस्तों 2-3 सिंपल रीज़न है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। और इससे पहले ही मैं इनके बारे में, इसके रिगार्डिंग मैं वीडियो बना चुका हूँ। और वो उसमें से अगर पहला पॉइंट की बात करें जब से इन स्टॉक में गिरावट शुरू हुआ उस दिन आपने देखा 5 दिन पहले या एक हफ्ते पहले एक न्यूज़ आया था, जो route mobile कंपनी है उनके जो एक यूके बेस्ड जो कंपनी देखने को मिल जाता है या फिर सब्सिडी देखने को मिल जाता है, वो उनको हमें एक लोन, गारंटेड लोन प्रोवाइड करते हुए देखने को मिला, जो कि लगभग 10.14 मिलियन के आसपास। जब से ये न्यूज़ है उसी दिन से स्टॉक में हमें एक अच्छे खासे प्रेशर और वो प्रेशर अभी तक हमें कंटिन्यू होते देखने को मिला। तो आप चाहो तो इसको भी एक छोटा सा नेगेटिव साथ से, मतलब जो भी इनके शेयर होल्डर है route mobile के, तो कुछ शेयर होल्डर हमें नाराज़ होते देखने को मिला, जिनकी चलते स्टॉक में एक छोटा मोटा हमें करेक्शन, और वो करेक्शन अभी तक हमें कंटिन्यू होते हुए देखने को मिले। ये तो हो गया पहला रीज़न। दूसरा रीज़न की बात करें, लगातार FIS की यानी कि म्यूचुअल फंड की बिकवाली, जो कि आप देख पाएंगे, इसको कंसिडर मत करना पिछले 3 मंथ की यानी कि दिसंबर, जनवरी एंड फेब मंथ। सो उसमें आप देख पाएंगे दिसंबर मंथ की बात करें तो 3,500 शेयर उन्होंने टोटल सेल किए थे। अगर बात करें जनवरी मंथ में, उसमें तो बहुत लगभग 4.75 लाख के आसपास शेयर्स म्यूचुअल फंड ने बेचे थे। और उसके बाद बारी फेब की मंथ की बात करें तो 36,000 करोड़ के आसपास से, सॉरी 36,000 शेयर म्यूचुअल फंड हमें बेचते हुए देखने को मिले। ये तो हो गए फेब मंथ तक डेटा। अगर हम इस बार की लेटेस्ट डेटा की बात करें यानी कि मार्च मंथ की लेटेस्ट म्यूचुअल फंड के डेटा की बात करें, उसमें भी आपको नेट सेलिंग ही देखने को मिलेगा। अगर आप बाइंग को देखोगे तो आप देख पाएंगे PGIM की बात करें इंडिया माइक्रो कैप, तो उसमें लगभग हमें 34 से लेकर 35,000 शेयर हमें बाय करते देखने को मिला। लेकिन उसके अगेंस्ट देखोगे तो आपको 1,30,000 शेयर हमें टोटल सेल करते देखने को मिला, जो कि Aditya Birla Sun Life small cap fund की तरफ से। तो नो डाउट लगातार पिछले 4 मंथ से लगातार इन स्टॉक में, route mobile स्टॉक में हमें लगातार म्यूचुअल फंड के होल्डिंग, म्यूचुअल फंड की बिकवाली कंटिन्यू हमें होते देखने को मिला। तो ये हो गए नंबर, मतलब दूसरे रीजन जिसकी चलते स्टॉक का जो प्रेशर है या फिर स्टॉक का जो तेजी का मोमेंटम है वो बिल्कुल भी हमें टिकते हुए देखने को नहीं मिल रहा है। ये कोई दूसरा रीजन। अगर बात करें हम तीसरा रीजन की, तो वो है दोस्तों टेक्निकल वाइज ग्राफ। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ दोस्तों, आप ध्यान से देखना। ये जो इसके लेवल है बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, आपको भी पता है। उसके बाद जब भी तेजी आता है और इस लेवल पर जैसे जाता है स्टॉक में हमें एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाता है। सेम पैटर्न जब भी ये स्टॉक 1400 तक जाता है तब भी एक बिकवाली आ जाता है। उसके बाद आप बोल सकते हो कि वो म्यूचुअल फंड की बिकवाली है, चाहो तो आप ऐसा ही बोल सकते हो। सेम पैटर्न यहाँ पे भी आपने देखा हो, एक अच्छे खासी तेजी आए, फिर एक अच्छे खासी गिरावट, फिर एक अच्छे खासी तेजी आए, फिर अच्छे खासी गिरावट, फिर एक अच्छे खासी तेजी, फिर गिरावट, फिर अब तेजी, और फिर जाके यहाँ पे हमें एक अच्छे खासे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। तो इसके चलते कोई कंपनी बर्बाद होने वाले नहीं है नहीं, कंपनी बहुत ही फैंटास्टिक है। लेकिन नो डाउट कुछ टेक्निकल वाइज पॉइंट होता है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए, इसलिए मैंने इन सारे पॉइंट को डिटेल में कवर किया। दोस्तों ये कुछ 2-3 इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिनके चलते स्टॉक में हमें कुछ दिनों से एक अच्छे खासे प्रेशर देखने को मिला। सो नो डाउट इनके चलते आपको बिल्कुल भी पैनिक करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, क्योंकि कंपनी के परफॉर्मेंस में कोई भी इंपैक्ट देखने को नहीं मिला। अगर कंपनी के अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो कंपनी के पिछले 7-8 साल के आप PNL को देख सकते हो, 12-12 मंथ के डेटा के, तो आप कंसिस्टेंसी आपको शानदार ग्रोथ देखने को मिलेगा। 10 में से 10 बार ही आपको कंसिस्टेंसी ग्रोथ देखने को मिलेगा। साथ ही साथ कंपनी के क्वार्टरली बेसिस नंबर की बात करें तो उसमें आपको बहुत ही शानदार ग्रोथ देखने को मिलेगा। पिछली बार भी जो कंपनी ने नंबर दिखाया वो भी बहुत ही शानदार नंबर दिखाया।
तो है आपके पास route mobile, आप ज़रूर कंटिन्यू कर लेना प्लीज़। इस चीज़ों के चलते कि स्टॉक, ये देखो ये ट्रेडिंग वाली चीज़ें हैं, जिन्होंने शॉर्ट टाइम में बाय किया है वो उनको थोड़ा प्रॉफिट होगा, वो प्रॉफिट बुक करेगा। ये अप्स एंड डाउन चीज़ें चलते रहते हैं। FIs buying करेगा, सेलिंग DS buying करेंगे, FI selling करेंगे, ये चीज़ें चलते रहते हैं। आपका अगर बिजनेस लॉन्ग टाइम किया और अपने बिजनेस को देख के इन्वेस्टमेंट किया तो route mobile के बिजनेस बहुत ही कमाल की बिजनेस है, प्योर यूनिक टाइप के बिजनेस है और एक लॉन्ग टाइम वाले सारे के सारे हमें सेगमेंट देखने को मिल जाते हैं। तो लॉन्ग टाइम में ये कंपनी बहुत ही अच्छा कर सकती है। तो अगर आपके पास है तो डेफिनेटली आपको बस एक ही काम करना है, होल्ड करना है। होल्ड करोगे लॉन्ग टाइम में ये डेफिनेटली आपको एक अच्छे खासे रिटर्न बना के ज़रूर दे देगा। किसी को एंट्री लेनी है तो ब्लाइंडली जाके मत ले लेना कि स्टॉक 5 दिन में एक अच्छे खासे डिस्काउंट में मिला तो जाके हम बाय करें, ऐसा बिल्कुल भी मत करना। Q4 के नंबर देखना। इस टाइम पे किसी भी स्टॉक को बाय करो, आपके पास प्रॉपर लॉजिक होना चाहिए, रीज़न होना चाहिए और वो कंपनी के Q4 के नंबर। किसी भी स्टॉक को बाय करो, Q4 के नंबर देख लो, उसके बाद अपना डिसीजन आप ले सकते हो। Then next stock है हमारा Ethos limited. Ethos limited की बात करें, दोबारा से ये हमें 1000 के ऊपर ही क्लोजिंग देते देखने को मिला। साथ साथ इस कंपनी से रिलेटेड हमें और एक छोटा सा पॉजिटिव डेटा हमें आते हुए देखने को मिला, जो कि कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। अगर प्रमोटर की बात करें तो प्रमोटर के पास उनमें कोई चेंजेस नहीं है, लेकिन अगर डीएच की बात करें तो वो लगातार माल खरीदते जा रहे हैं। मैं ये नहीं बोलूँ कि लगातार माल खरीद रहे हैं तो कुछ ना कुछ होने वाला है, लेकिन ऐसे छोटी कंपनी, ऐसे न्यू कंपनी में 2000 करोड़ की इतनी छोटी कंपनी, मतलब आप सोच भी नहीं पाओगे। ऐसे कंपनी अगर कोई म्यूचुअल फंड डीएस जाके बाय करते हैं, वो भी कंसिस्टेंसी, तो उसे एक पॉजिटिव पॉइंट कंसिडर किया जाता है, क्योंकि मैक्सिमम डेटा कंपनी के बारे में इन ग्रुप के पास होता रहता है। तो किसी भी छोटे कंपनी में जाएंगे, पब्लिक के पैसे वो इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वो ऐसे रैंडमली कभी इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, उसके ऊपर बहुत सारे रिसर्च करने के बाद ही। तो इसको भी ज़रूर फोकस में रखना। अभी अभी लिस्टिंग हुआ है, लेकिन कंपनी में बहुत हमें पोटेंशियल देखने को मिल जाता है। सो वीडियो इतना ही, कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलता है ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।